Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों, अभी अभी NEET 2021 को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट आया है नीट परीक्षा कैंसिल को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं नीट की परीक्षा दोबारा कंडक्ट कराई जाएगी, क्योंकि नीट में जो धांधलेबाजी हुई है वो लोग गिरफ्तार हो गए हैं और ये चीज़ सबूत के साथ सामने आ गई है कि नीट का पेपर परीक्षा के पहले ही व्हाट्सअप पर लीक हो गया था और 35 लाख रुपए में ये पेपर बिका था। तो दोस्तों, पूरी न्यूज़ आपको विस्तार से बताऊँगी, लेकिन चैनल पर जो लोग नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मेरे चैनल पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आपको बता दूं, ये देखिए आज ही का अपडेट है और अभी अभी ये न्यूज़ आई है, आठ बजे की न्यूज़ है कि ढाई बजे व्हाट्सअप पर लीक हो गया था NEET 2021 का पेपर, 35 लाख रुपए में हुई थी डील। जी हाँ दोस्तों, 12 सितंबर को ढाई बजे व्हाट्सअप पर लीक हो गया था NEET 2021 का पेपर। तो देखिए ये लोग जो गिरफ्तार हुए हैं ये सारे नीट की धांधलेबाजी में शामिल थे। डीसीपी वेस्ट ऋचा तोमर ने बताया है कि परीक्षा शुरू होने में समय बहुत कम था, परंतु इस सूचना को गंभीरता से लेते हुए आनन फानन में जयपुर पुलिस ने इस संबंध में कार्रवाई करते हुए एक ऑपरेशन प्लान बनाया। देश भर में नीट की परीक्षा का आयोजन जब 12 सितंबर को 2 से 5 के बीच में किया गया तो परीक्षा शुरू होने के पहले ही कई पुलिस वाले और डीएसटी शाखा के हेड कांस्टेबल नरेंद्र सिंह, इन सब ने राजस्थान इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एवं टेक्नोलॉजी में आयोजित नीट परीक्षा केंद्र पर परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र के प्रेक्षक व वहां के अधिकारी संबंधित प्रश्न पत्र को परीक्षा केंद्र के परिसर के बाहर भेजकर प्रश्न पत्र को हल करवाकर परीक्षार्थियों को नकल करवाई जाएगी। इसकी एवज में परीक्षार्थियों से भारी राशि में पैंतीस पैंतीस लाख रुपए लिए गए। तो आप ये समझिए कि उस केंद्र पर, सेंटर पर क्या हो रहा था, यानी जो इन्विजिलेटर थे उनको बाहर करके सभी स्टूडेंट को पेपर सॉल्व करवाया जा रहा था और वो प्रश्न पत्र जो क्वेश्चन पेपर था उन सब के व्हाट्सएप पर पहले ही आ गया था। तो इस चीज़ की भनक जब जयपुर पुलिस को पड़ी तो ये कार्रवाई की गई है और इस गैंग को पकड़ा गया है। और आपको ये भी बता दूं कि कई जगह ये गैंग पकड़े गए हैं, चित्रकूट में, मेरठ में और यूपी के अलावा कई और गाजियाबाद में, यहाँ तक कि सबसे ज़्यादा जयपुर में, जयपुर का पूरा एक इंस्टीट्यूट इसमें शामिल था। आरआईईटी कॉलेज के परीक्षा केंद्र के नंबर कमरा नंबर 35 में संदिग्ध गतिविधियां नजर आने पर वीक्षक राम सिंह से पूछताछ की गई तो बताया गया कि यहां पर भी यही फर्जीवाड़ा चल रहा है। तो आपको बता दूं, 35 लाख रुपए लेकर इस परीक्षा में सफल करवाने का सौदा इन्विजिलेटर राम सिंह और नवरत्न स्वामी के बीच हुआ था। तो इस तरीके की धांधलेबाजी कई जगह हुई है।
व्हाट्सएप पर फ़ोटो की जो पेपर था उसकी फ़ोटो भेजी गई, जब क्लियर नहीं थी तो उन्होंने खुद जाकर वहाँ पर पेपर को हल करवाया। पूरी आंसर शीट आंसर शीट के साथ करीब साढ़े चार बजे वापस भेज दिया गया। तो ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो अगर कोई एक स्टूडेंट को भी अगर हम कहते हैं पेपर उसने फर्जीवाड़े से किया है तो इस चीज़ को पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। जाने कितनी जगह पूरे इंडिया में ये पेपर हुआ है, कई केंद्रों पर ऐसा फर्जीवाड़ा हुआ है, क्योंकि जब पेपर लीक होता है व्हाट्सएप पर तो कई लोगों को पेपर मिल सकता है। तो इस तरह से जो मेहनत करते हैं बच्चे उनके साथ वाकई ये बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी है। तो मेरे हिसाब से भी पेपर को दोबारा कराया जाना चाहिए। वैसे भी बच्चे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं थे पेपर कराने की मांग को लेकर। अब इतना बड़ा जब ये पर्दाफाश हो गया है तो अब पेपर को दोबारा से कराना चाहिए। हमारे एजुकेशन मिनिस्टर, एनटीए के डायरेक्टर को एक बार फिर से सोचना चाहिए हमारे देश के बच्चों के बारे में। तो आपका क्या कहना है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और जो बच्चे चाहते हैं कि वाकई पेपर फिर से हो वो मुझे कमेंट में यस लिखें, और जो नहीं चाहते वो नो लिख सकते हैं, ताकि सरकार तक हमारी आवाज़ पहुंच सके। और देखते हैं कि नीट की परीक्षा दोबारा कराई जाएगी या नहीं। जैसे कि जेईई मेंस में भी बहुत धांधलेबाजी हुई है और अभी तक उसका रिजल्ट नहीं आया है। तो देखते हैं क्या होता है। जैसे ही कोई और अपडेट आएगा तुरंत आपको दे दिया जाएगा। मेरे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you.